नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम Hemant Soren 12 अक्टूबर को गिरिडीह से करेंगे आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार की शुरुआत। Jharkhand के सीएम Hemant Soren 12 अक्टूबर को गिरिडीह से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। राज्य सरकार का प्रयास रहा है कि योजनाओं का लाभ सभी जरूरतमंद को मिले। इस सोच को अमली जामा पहनाने के लिए पिछले वर्ष सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर व सरकार के दो वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में 16 नवंबर 2021 से 28 दिसंबर 2021 तक पूरे राज्य में आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया था। बता दें, पिछले वर्ष आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में हर जिले में योजना कम से कम चार से पाँच पंचायतों में शिविरों का आयोजन हुआ था। कार्यक्रम के सकारात्मक परिणाम भी आए थे, लोगों को उनका हक अधिकार प्राप्त हुआ था। इस अभियान में कुल अड़सठ सौ सड़सठ शिविर में पैंतीस लाख चौरानवे हज़ार आवेदन प्राप्त हुए, जिनमें से पैंतीस लाख तिरपन हज़ार आवेदन निष्पादित हुए। फिलहाल बयालीस हज़ार आवेदन निष्पादित की प्रक्रिया में है। इस दौरान करीब निन्यानवे प्रतिशत मामलों का निष्पादन भी हुआ था। Jharkhand में आज से तेरह अक्टूबर तक बारिश की संभावना। Jharkhand में एक बार फिर मौसम में बदलाव आएगा। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 11 से 13 अक्टूबर तक राज्य के कई भागों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। वहीं इस दौरान गर्जन के साथ वज्रपात की भी चेतावनी जारी की गई है। बता दें, चौदह अक्टूबर को बारिश में कुछ कमी आएगा और उसके बाद मौसम साफ होगा। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि उत्तर भारत में एक पश्चिमी विक्षोभ था, जिसके कारण साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने से Jharkhand में मंगलवार से इसका असर देखने को मिलेगा। उन्होंने कहा है कि ग्यारह से तेरह अक्टूबर तक राज्य के कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। लातेहार में हिंसक हुआ टाना भक्तों का प्रदर्शन, तेरह हिरासत में। लातेहार में टाना भक्तों ने पथराव शुरू कर दिया है। कई पुलिसकर्मी घायल हो गए, कई वाहनों की टूटने की भी खबर है। पुलिस की ओर से आंसू गैस छोड़े जाने की तैयारी है। माहौल तनावपूर्वक बना हुआ है। पत्थरबाजी में सदर थानेदार अमित कुमार गुप्ता समेत तीन पुलिसकर्मी घायल भी हो गए हैं। घायल पुलिसकर्मियों को अस्पताल ले जाया जा रहा है। भारी संख्या में पुलिस जवान के आने की खबर भी है। लगातार पथराव किया जा रहा है। पुलिस की ओर से अग्निशमन वाहन से पानी की बौछार भी शुरू कर दिया गया है। कई पुलिस की गाड़ी को क्षतिग्रस्त कर दिया गया। बता दें, टाना भक्तों के प्रदर्शन के कारण पाँच घंटे से न्यायिक कार्य बाधित है। सभी न्यायिक पदाधिकारी पीछे के रास्ते से निकले हैं। न्यायिक पदाधिकारियों के आवास पर सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। वहीं आसपास की दुकानें भी बंद हो गई है। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर एसपी अंजनी अंजन भी पहुंचे हैं।
Jharkhand cabinet की बैठक में उन्नीस प्रस्तावों को हरी झंडी। Jharkhand में बिना ओबीसी आरक्षण के ही 48 नगर निकायों में चुनाव होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को आरक्षण मिलता रहेगा। नगर विकास विभाग के बिना ओबीसी आरक्षण के चुनाव कराने के प्रस्ताव को कैबिनेट से स्वीकृति दे दी गई है। बता दें, वार्ड सदस्य, अध्यक्ष और मेयर का चुनाव प्रत्यक्ष होगा। मतदाता इन्हें चुनेंगे। उपाध्यक्ष और डिप्टी मेयर का चुनाव अप्रत्यक्ष होगा। इसके लिए चुने गए वार्ड सदस्य वोट डालेंगे। चुनाव दलगत आधार पर नहीं होगा। Hemant Soren कैबिनेट ने कुल उन्नीस प्रस्तावों को स्वीकृति दी है। इसमें Jharkhand हाईकोर्ट के इक्कीस जजों के लिए स्कोडा कार खरीदा जाएगा, जिस पर नौ करोड़ तीस लाख रुपए खर्च होंगे। वहीं Jharkhand के जनजाति संस्कृति के पवित्र स्थल सरना मसना के संरक्षण के प्रस्ताव को भी स्वीकृति मिली है। जैक बोर्ड परीक्षा चार मार्च से होने की उम्मीद। Jharkhand बोर्ड परीक्षा 2023 शेड्यूल का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए बड़ी खबर आ रही है। जो उम्मीदवार 2023 में होने वाली बोर्ड परीक्षा कार्यक्रम में हिस्सा लेने वाले हैं, वे कमर कस ले, क्योंकि 4 मार्च 2023 से बोर्ड परीक्षा शुरू होने की उम्मीद की जा रही है। हालांकि इस तारीखों का ऐलान Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जेएसी ने नहीं किया है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दसवीं कक्षा की परीक्षा चार मार्च से शुरू हो सकती है। सरकारी कर्मचारियों का महंगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ा। Jharkhand की Hemant Soren सरकार ने राज्य के कर्मियों को दीपावली से पूर्व महंगाई भत्ता में इजाफा करते हुए तोहफा दिया है। राज्य कर्मियों के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत का इजाफा किया गया। राज्य के पेंशनधारियों को भी इस इजाफे का लाभ मिलेगा। सोमवार को Jharkhand cabinet की बैठक में कुल उन्नीस प्रस्तावों पर मुहर लगाई गई। बता दें, राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना की शुरुआत करने का निर्णय लिया है। इस योजना के तहत राज्य के युवाओं को ग्रामीण सड़कों पर वाहन चलाने के लिए प्रोत्साहित कर उन्हें स्वरोजगार से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। Jharkhand सीएम मंगलवार को श्रद्धांजलि देने जाएंगे सैफई। सामाजिक न्याय के पुरोधा सह उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के निधन पर Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने उन्हें श्रद्धांजलि देने मंगलवार को सैफई जाएंगे। उन्होंने दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिवार तथा सपा कार्यकर्ताओं और प्रशंसकों को दुख की यह विकट घड़ी में सहन करने की शांति देने की कामना ईश्वर से की है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि समाजवादी पार्टी के संरक्षक और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के निधन की खबर से काफ़ी आहत हूँ। आज राजनीति के एक युग का अंत हो गया। सामाजिक न्याय और वंचितों के उत्थान के लिए हमेशा जीने वाले नेताजी सभी को सेवा और समर्पण की ज्योति देकर चले गए। Jharkhand में मुड़मा जतरा 11 अक्टूबर से अर्जुन मुंडा करेंगे उद्घाटन। Ranchi जिले के मांडर प्रखंड में दो दिवसीय मुड़मा जतरा 11 अक्टूबर से 40 पड़हा के पहान पुजार द्वारा जतरा स्थल स्थित शक्ति खूंटा की पूजा अर्चना के बाद शुरू हो जाएगा।
करीब पाँच बजे इस मुड़मा यात्रा का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा करेंगे। बता दें, कोरोना के दो साल के बाद बगैर किसी पाबंदी के 11 एवं 12 अक्टूबर को लग रहे इस यात्रा में भारी भीड़ उमड़ने की संभावना है, जिसे लेकर जिला व स्थानीय प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद है। सीसीटीवी कैमरा व ड्रोन से हर जगह निगरानी रखी जाएगी। सोमवार को Ranchi के सदर एसडीओ दीपक दुबे, ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने तैयारियों को जायजा भी लिया है। अष्टम उरांव के घर में टीवी नहीं। फीफा अंडर सत्रह विश्व कप में भारत मंगलवार को अपने अभियान की शुरुआत अमेरिका के खिलाफ करने वाला है। Jharkhand की छह बेटियों को नेशनल टीम में जगह मिली है। यहां तक कि टीम की कप्तान भी Jharkhand की ही बेटी अष्टम उरांव हैं। लेकिन अष्टम उरांव को उसके गांव वाले इस मेगा इवेंट में फुटबॉल खेलते हुए नहीं देख पाएंगे। बता दें, उनके घर में टीवी नहीं है, वहीं गांव वालों के पास भी टीवी नहीं है। इससे गांव के लोग निराश हैं। गुमला जिला से 60 किलोमीटर दूर बिशुनपुर प्रखंड के बनारी गोर्रा टोली की रहने वाली अष्टम उरांव भारतीय महिला टीम की कप्तान हैं। इसलिए गांव वाले चाहते हैं कि अष्टम उरांव को इस इंटरनेशनल मुकाबले में खेलते हुए टीवी पर देख सकें। Jharkhand में इक्कीस हजार गरीबों को मिल रहा पेट्रोल सब्सिडी का लाभ। Jharkhand सरकार की ओर से शुरू की गई पेट्रोल सब्सिडी योजना इक्कीस हजार गरीबों तक सिमट कर रह गई है। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों से राहत दिलाने के लिए राज्य सरकार ने जनवरी में राशन कार्डधारियों को पेट्रोल पर पच्चीस रुपये प्रति लीटर सब्सिडी देने की योजना शुरू की थी। इसके बावजूद लगातार सब्सिडी लेने वालों की संख्या घटती जा रही है। बता दें, नौ माह में इस योजना से लगभग नब्बे हजार गरीब बाहर हो गए। जनवरी में जब योजना की शुरुआत की गई थी तब एक लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ छप्पन लोगों ने इसका लाभ लिया था। वहीं दिसंबर माह में इसकी संख्या घटकर इक्कीस हज़ार दो सौ तिहत्तर हो गई है। Jharkhand में संगीत शिक्षक की नहीं हो रही बहाली। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के संकल्प निदेशक और हाई कोर्ट के आदेश के बाद भी dumka और देवघर सहित अन्य जिलों में हटाए गए संगीत शिक्षकों को फिर से बहाल नहीं किया जा रहा। आदेश जारी हुए ग्यारह दिन बीत गए, लेकिन दोनों ही जिलों के डीईओ इतने गंभीर मामले पर संज्ञान नहीं ले रहे। इन अधिकारियों को सरकार के आदेश की भी परवाह नहीं है। इससे संगीत शिक्षकों में मायूसी है। जबकि Jharkhand सरकार ने कैबिनेट में यह निर्णय लिया है कि Jharkhand के हाई स्कूलों में नियुक्ति के बाद हटाए गए संगीत शिक्षक बहाल रहेंगे। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में मॉडल बनेगा Jharkhand, राज्यपाल। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने सोमवार को कहा है कि प्रदेश को हमें पूरे विश्व में उच्च शिक्षा के मॉडल के रूप में विकसित करना है। इसके लिए निजी विश्वविद्यालयों की जिम्मेदारी अहम है। निजी विश्वविद्यालयों को यह विश्वास कायम करना होगा कि उनके यहाँ क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी एजुकेशन पर जोर दिया जाता है। इसी विश्वास से हम Jharkhand से उच्च शिक्षा के लिए छात्रों का पलायन रोक सकते हैं। छात्रों का पलायन रोकना हमारी पहली प्राथमिकता होनी चाहिए।
मिड डे मील का कुकिंग कास्ट में 9.6 प्रतिशत का वृद्धि। Jharkhand के सरकारी स्कूलों को पीएम पोषण योजना में कुकिंग कास्ट मद में 9.6 प्रतिशत अधिक राशि मिलेगी। कुकिंग कास्ट में वृद्धि को लेकर केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के पत्र मिलने के बाद Jharkhand मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के निदेशक किरण कुमार पासी ने सोमवार को सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को इसे लेकर आदेश जारी कर दिया। उन्होंने केंद्र के निर्णय के आलोक में स्कूलों में राशि उपलब्ध कराने को कहा। वहीं बढ़ी हुई राशि एक अक्टूबर की तिथि से ही मिलेगी। बता दें, पीएम पोषण योजना के तहत कुकिंग कास्ट के रूप में दाल, सब्जी, नमक, मसाला, तेल, ईंधन आदि के लिए राशि दी जाती है। स्कूलों में अब वाहन लाने पर लगेगी रोक। अब विद्यालयों में विद्यार्थियों को सड़क सुरक्षा का पाठ पढ़ाया जाएगा। भीड़ वाले स्थानों में वाहन स्पीड का ध्यान रखने, मोबाइल फोन का प्रयोग न करने, हेलमेट पहनने, यातायात नियमों व चिन्हों का पालन करने आदि के बारे में जानकारी दी जाएगी। केवल यही नहीं, स्कूल परिसर की दीवारों पर यातायात नियम प्रदर्शित करने वाले स्लोगन भी लिखे जाएंगे। बता दें, छात्र छात्राओं में जागरूकता लाने के लिए शिक्षक अभिभावकों के साथ बैठक भी करेंगे। इसके अलावा समय समय पर यातायात और परिवहन विभाग के जानकारों को बुलाकर सड़क सुरक्षा के बारे में छात्र छात्राओं को जागरूक किया जाएगा। इसका मुख्य उद्देश्य है कि सड़क हादसों में कमी लाना है। बंद लिफाफे के बारे में राज्यपाल ने कहा, मेरी मर्जी कब खोलूंगा। आरका जैन विश्वविद्यालय गम्हरिया के दीक्षांत समारोह के बाद पत्रकारों से बातचीत में Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने वर्तमान राजनीतिक हालात पर पूछे गए सवालों का जवाब दिया। इस दौरान पत्रकारों ने पूछा, निर्वाचन आयोग का लिफाफा अब तक क्यों नहीं खोला गया? अगर खोला गया तो इस पर क्यों कुछ नहीं बोल रहे? अब झामुमो की ओर से इस संबंध में आरटीआई भी दाखिल किया गया है। बता दें, इस पर राज्यपाल ने कहा है कि निर्वाचन आयोग का लिफाफा कब खोलूंगा यह मेरी मर्जी, यह मेरा अधिकार क्षेत्र है, इस पर इससे ज़्यादा टिप्पणी नहीं कर पाऊंगा। राज्य सरकार ने उनके रिश्तों के बारे में जब वह पूछा गया कि बार बार राज्य सरकार से आपका झगड़ा क्यों हो जाता है, इस पर भी राज्यपाल ने कहा है कि झगड़ा होने पर तो बात बनेगी। तमाम तरह की शैक्षणिक व्यवस्थाएं सुधर रही है, कॉलेजों में जेपीएससी द्वारा शिक्षकों की बहाली हो रही है। एसपी ऑफिस असिस्टेंट बहाली 2008 में नए सिरे से मेरिट जारी करने का आदेश। Ranchi पुलिस अधीक्षक कार्यालय के लिए असिस्टेंट बहाली प्रतियोगिता परीक्षा 2008 में बरती गई अनियमितता व रिजल्ट को चुनौती देने वाली याचिका पर 12 साल बाद सोमवार को फैसला आया। Jharkhand हाईकोर्ट की जस्टिस अनुभा रावत चौधरी की अदालत ने रिट याचिकाओं को स्वीकार करते हुए सरकार को नियुक्ति विज्ञापन के अनुरूप नए सिरे से मेरिट लिस्ट प्रकाशित करने का आदेश दिया। बता दें, पूर्व में सभी पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। इससे पहले प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता अभय कुमार मिश्रा ने अदालत को बताया था कि चयन समिति के तत्कालीन अध्यक्ष आर के मलिक ने विज्ञापन की शर्तों में बदलाव कर नियुक्ति प्रक्रिया ही बदल दी थी तथा मनमाने तरीके से अभ्यर्थियों का चयन कर लिया था।
अब इस मामले में पुलिस मैनुअल का भी उल्लंघन किया गया था। जमशेदपुर में पार्किंग के नाम पर अवैध वसूली मामले में मंत्री बन्ना गुप्ता ने लिया संज्ञान। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर में पार्किंग के नाम पर हो रहे अवैध वसूली मामले में Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने संज्ञान लिया है। इस मामले में मंत्री ने ट्वीट कर जमशेदपुर डीसी को अवैध वसूली को खत्म करने को लेकर आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया। बता दें, उन्होंने ट्वीट कर डीसी को निर्देश दिया है कि जमशेदपुर में पार्किंग शुल्क क्षेत्र अनुसार लिया जाना सुनिश्चित हो। वहीं एक बार दिया गया शुल्क पूरे दिन के लिए उस जोन के लिए वैध हो। उन्होंने कहा है कि सूचना है कि अलग अलग स्थानों पर अलग अलग ठेकेदारों द्वारा पार्किंग शुल्क लिया जा रहा है, जो कि टेंडर शर्तों का उल्लंघन है। Jharkhand की अस्मिता ने बिना ऑक्सीजन इक्यासी मीटर पर्वत किया फतह। टाटा स्टील एडवेंचर फाउंडेशन की सीनियर इंस्ट्रक्टर अस्मिता दारजी ने इतिहास रचा है। इन्होंने नेपाल स्थित दुनिया के आठवें सबसे ऊँचे पर्वत मनासलू पर चढ़कर यह कीर्तिमान बनाया है। बता दें, बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के इन्होंने इक्यासी मीटर की ऊंचाई फतह की है। ये Jharkhand के जमशेदपुर के सोनारी कदमा लिंक रोड की रहने वाली है। नेपाल सरकार द्वारा मनासलू सबमिट का आयोजन किया गया था। खूंटी से कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा शुरू। भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू से सोमवार को कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत हुई। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के शुभारंभ के मौके पर भगवान बिरसा मुंडा के वंशज सुखराम मुंडा को सम्मानित भी किया गया। इस अवसर पर प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि केंद्र सरकार ने देश में कमर तोड़ महंगाई कर दी है, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार बेतहाशा बढ़ गए हैं। केंद्र सरकार की देश विरोधी नीतियों को देखते हुए राहुल गांधी के नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा पूरे देश में चलाई जा रही है। उन्होंने बताया है कि Jharkhand के 24 जिलों के प्रखंड से पंचायत, पंचायत से गांव तक लोगों को भारत जोड़ो यात्रा से जोड़ा जाएगा। देवघर में मां के सामने किशोरी से सामूहिक दुष्कर्म। देवघर जिले के मधुपुर अनुमंडल क्षेत्र के पथरोल में 16 वर्षीय किशोरी से सामूहिक दुष्कर्म की घटना का मामला सामने आया है। घटना रविवार की रात की है। पीड़िता अपनी मां के साथ मामले की शिकायत करने मधुपुर थाना पहुंची थी, लेकिन पुलिस ने शिकायत दर्ज नहीं की है। पीड़िता की मां ने एक मीडिया कर्मी को दिए बयान में बताया है कि वो लोग dumka जिला की रहने वाली हैं। पथरोल में छठिहारी कार्यक्रम में भाग लेने गई थी, लेकिन कार्यक्रम स्थगित होने के बाद दोनों मां बेटी पथरोल से पैदल ही मधुपुर जाने लगी। इसी दौरान बहादुरपुर गांव के समीप दो बाइक पर सवार पाँच छः की संख्या में लोग वहां पहुंचे और मां के सामने ही बेटी के साथ पांचों ने बारी बारी से दुष्कर्म किया।
धनबाद में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का शेड्यूल जारी। वर्तमान सरकार के तीन वर्ष पूरे होने पर एक बार फिर से सरकार आपके दरवाजे पर आने के लिए उत्सुक है। इसके लिए आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत आगामी 12 अक्टूबर से करने जा रही है। इस कार्यक्रम के दौरान सरकारी अधिकारी नगर निकायों के हर वार्डों के अलावा ग्रामीण इलाकों में प्रत्येक पंचायत में शिविर कर आयोजन करेंगे। बता दें, धनबाद जिले के लिए जिला प्रशासन ने विस्तृत ब्यौरा जारी कर दिया है। इसके अंतर्गत सभी दो सौ छप्पन पंचायत, धनबाद नगर निगम के पचपन वार्ड तथा चिरकुंडा नगर परिषद के तेईस वार्ड में दो चरणों में कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। पहले चरण में बारह से बाईस अक्टूबर तक एवं दूसरे चरण में एक से चौदह नवंबर तक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। दीपावली पर 27 साल बाद लग रहा आखिरी सूर्य ग्रहण। दुर्गा पूजा के बाद दीपावली आने वाला है और इस बार दीपावली में 27 साल बाद 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण लगेगा। यह सूर्य ग्रहण इस साल का दूसरा और अंतिम सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। बता दें, पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को लग चुका है, जो आंशिक सूर्य ग्रहण था। खड़ेश्वरी मंदिर के पुजारी के अनुसार सूर्य ग्रहण के दौरान लोगों को विशेष ध्यान रखना चाहिए। इस दौरान बच्चों और गर्भवती महिलाओं को अपना विशेष ख्याल रखना चाहिए। अक्टूबर माह में लगने वाले वर्ष 2022 का अंतिम सूर्य ग्रहण है, जिसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। स्थानीय नीति पर फिर बोले लोबिन हेम्ब्रम। स्थानीय नीति को 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति लेकर मुखर रहने वाले बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि ये वक्त जश्न मनाने का नहीं, होश संभालने का है। सोमवार को वे यूथ क्लब धावा बथान के तत्वाधान में तीन दिवसीय फुटबॉल खेल के फाइनल प्रतियोगिता कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि ध्यान रहे कि स्थानीय नीति का प्रस्ताव सिर्फ कैबिनेट में पास हुआ, लागू नहीं हुआ है। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि हम सबको दबाव की वजह से Hemant सरकार ने 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति का प्रस्ताव सिर्फ कैबिनेट से पास किया है। आज Jharkhand में कोई स्थानीय नीति है ही नहीं। पिछली सरकार की स्थानीय नीति रद्द कर दी गई है और इस सरकार ने कोई स्थानीय नीति लागू नहीं की है। हमें अपने युवाओं के हक अधिकार की लड़ाई को अंजाम तक पहुंचाना है। हमें न रुकना है, न थकना है और न ही पहले की तरह गुमराह होना है। गढ़वा में मां दुर्गा की फोटो खींचने पर पांच आदिवासी युवकों की पिटाई। Jharkhand के गढ़वा जिले में एक ग्राम प्रधान और उसके आदमियों ने दुर्गा की मूर्ति की तस्वीर लेने वाले एक व्यक्ति सहित पांच आदिवासियों की कथित तौर पर पिटाई कर दी है। इतना ही नहीं, फोटो खींचने वाले का सिर भी मुंडवा दिया गया। पुलिस ने सोमवार को इस बारे में जानकारी देते हुए बताया है कि यह घटना Jharkhand की राजधानी Ranchi से करीब 210 किलोमीटर दूर पालहे गांव में 6 अक्टूबर को हुई थी।
गुमला में गंदे पानी से बन रहा बर्फ फैक्ट्री सील। गुमला शहर में नियम विरुद्ध संचालित हो रहे बर्फ फैक्ट्री को प्रशासन ने सील कर दिया है। ग्रामीणों ने शिकायत किया था कि गंदे पानी से बर्फ बनाया जा रहा है, जिससे बच्चों के सेहत पर असर पड़ने की संभावना है। ग्रामीणों की शिकायत के बाद गुमला डीसी सुशांत गौरव ने तुरंत एक्शन लिया। एक टीम का गठन किया गया। टीम ने जांच के बाद फैक्ट्री को सील कर दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.